सात संगत जी प्यार से कहना धन निरंकार जी। आज इस रूप में जो सत्संग हो रहा है कि कैसे हमेशा हर संडे एक रिकॉर्डेड रूप में पूरा ये संगत होती थी, तो ये लाइव आज इस तरह और आगे भी जैसे आप सबने अनाउंसमेंट सुनी कि पहले ये हफ्ते में एक बारी ही होता था, तो अब ये जो तीन बार होता है, तो यही ध्यान आया कि कैसे पूरे विश्व से और विद इन इंडिया भी कैसे ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेशन उस तरह एक हो सके। और जिस रूप में सभी का ही ध्यान लगा हुआ है कि अब ये गैजेट्स के थ्रू ये इस रूप में सत्संग को ना करते हुए एक फ़िज़िकल की जाए, तो दातार उस पर भी कृपा करे कि सारे संसार में ये कोरोना की सिचुएशन ठीक हो, ताकि पहले की तरह सब एक फ़िज़िकल रूप में सत्संग का आनंद लें। तो सभी ने जिस तरह आज भी बात सुनी, चाहे महात्माओं ने स्थिरता का एक करा कि आजकल के टाइम्स इतने डिस्टर्बिंग हैं, चाहे वो यूनिटी एंड डाइवर्सिटी की बात पे भी महापुरुषों ने ध्यान दिलाया कि कैसे हम हर एक को एक्सेप्ट करें। तो आप सभी को ही पता है कि कल जो था बाईस में, तो उस दिन international day of biological diversity भी होता था कि कैसे हर एक ने जो संसार में परमात्मा ने क्रिएशन करी है, चाहे हम वो देखें कि समुद्र के अंदर देखें, चाहे कॉरल्स हैं, चाहे तरह तरह की मछलियाँ हैं, चाहे एक धरती के ऊपर पेड़ पौधे जानवर इंसान, सब ये जो हम क्रिएशन का ही पार्ट हैं, कैसे इतने सुंदर एक रचना का ही हम पार्ट हैं और इसको हमने खूबसूरती की तरह ही रखना है। हमें अपने मनों में खूबसूरती रखनी है, अपने मनों में इस निरंकार प्रभु परमात्मा के एहसास से, इस ठहराव से अपनी यात्रा आगे चलानी है। कैसे हम हर एक में सिर्फ इस परमात्मा के दर्शन करें और उसके लिए ये स्टार्ट होना खुद की कनेक्शन परमात्मा से। जैसे दासी अपने हर बार जब भी माइक पे आती है तो यही बार बार कि कैसे अपना ध्यान इस परमपिता परमात्मा से जोड़े रखना है, और ये यात्रा भी शुरू होने के लिए पहले इस परमपिता परमात्मा की पहचान होना ज़रूरी है।
तो एक बार जब हम इसका एहसास कर लेते हैं, ये ज्ञान मिल जाता है, ब्रह्म ज्ञान से हम नाता जोड़ लेते हैं, तो फिर आगे का समय हर पल जब एहसास में होता है तो वो आनंद की एक भक्ति की यात्रा का शुरुआत होती है। तो कैसे आज भी हम सब ने जहाँ इतने सुंदर वचन, चाहे कविता रूप में, चाहे गीत रूप में, चाहे वो एक स्पीच रूप में सुनी, और भाषाएं भी, चाहे इंग्लिश थी, पंजाबी थी, हिंदी थी, और आने वाले समय में जो और भी जहाँ जहाँ जिन देशों में होगी उनकी भी लैंग्वेजेस लोकल ज़्यादा सुनने को मिलेंगी। तो कैसे वो एक भाव की ये जो संदेश है, ये तो इस परमात्मा से जुड़ने का, एक अपने ज़िंदगी से एक्स्ट्रा बर्डन्स हटाने का, ये परेशानियाँ जिसको एक वर्ल्डली टर्म में कह देते हैं, उससे कैसे अनअफेक्टेड रहने का कि सिचुएशंस आ रही हैं पर उसका असर ना अपने ऊपर चढ़ने दें। कि एक हम कोई अगर पेटल देखते हैं, चाहे वो कमल का फूल हो, गुलाब का फूल हो, जितनी देर अगर उस पर एक पानी के अंदर है तो तो गीला है, जैसे ही उसको निकाल के एक झाड़ दो तो बिल्कुल वो सूखा हुआ। कि जो अपना एक कैरेक्टर है वो तो वैसा ही रहा, चाहे थोड़ी देर के लिए स्थिति कुछ थी और कुछ और, पर अपने आकार में कोई फ़र्क नहीं आया। अपना जैसे हम इनबिल्ट हैं, वो एक अंदर क्या है हमारे, वो परमात्मा ही है, जो हमारे अंदर भी और सामने वाले के अंदर भी। तो कैसे हमने एक रस रहना है, सिचुएशंस जो भी हों उसमें यही देखना है कि अगर हम ब्रह्मज्ञानी हैं तो इस तरह इम्पल्सिवली किसी चीज़ पर रिएक्ट नहीं, पर कैसे एक सोच कर कि ये ज्ञान की दृष्टि से अब जो एक स्थिति है सामने उसमें अपना किस तरह बेस्ट आउटपुट दिया जाए। तो इसी तरह जहाँ हम अपना जीवन भी सुखद करेंगे और संसार के लिए भी वरदान बनते चले जाएंगे। और जैसे अभी भी वो आ रही है बात प्रिकॉशंस की कोरोना के दिनों में, चाहे वो वैक्सीनेशन की बात हो, चाहे और एक हमें अभी भी एक सावधानी बरतते हुए ही आगे चलना है। तो दातार कृपा करे कि हर कोई जहाँ स्वस्थ रहे। इतनी दासी तक भी न्यूज़ आती है परिवारों से, पूरा पूरा दिन लगभग यही पता लगता रहता है कि कोई महात्मा कोई अस्पताल में हैं या भ्रमलीन हो गए हैं। और कहीं कहीं तो ये भी दिखता है कि सिर्फ छोटे बच्चे कोई रह गए और पूरा परिवार भ्रमलीन हो गया, या इतनी न्यूज़ उस तरह की जो सामने आती है, तो हर एक तक तो दासी ये फ़ोन कॉल के ज़रिए नहीं एक अपने भाव पहुंचा सकती, पर आज इस रूप में कि जहाँ जहाँ किसी के भी घर में एक ऐसी सिचुएशन है तो वो एक निरंकार के आसरा लेते हुए एक निरंकार की रज़ा में कि ये भाणे में रहने वाला जीवन, कि ये शरीर जहाँ परमात्मा ने दिया तो परमात्मा ने वापस भी लिया, उसमें हमें एक अपने आप को भाड़े में रखना है। एक उस व्यक्ति के साथ एक प्यारी यादें जो जुड़ी होती हैं उनको जब भी याद करना, एक मुस्कान के साथ याद करना, आंसू बहाते हुए नहीं। तो कैसे एक हमने जहाँ ये प्रमाण ऐसी सिचुएशन में भी देना है कि हम ब्रह्म ज्ञानी हैं, तो एक शरीर का विछोड़ा जहाँ एक सैडनेस का इमोशन, उसमें भी कैसे परमात्मा की रज़ा को जब देख लेंगे तो फिर ये वाला भाव भी एक समर्पित भाव, एक सरेंडरेंस का इस परमात्मा के तरफ। तो दासी और ज़्यादा समय नहीं लेगी, इन्हीं शब्दों से आज्ञा लेके और आने वाले समय में फिर इस प्रकार लाइव आपसे जुड़ते रहेंगे। दातार हर एक पे कृपा करे कि सेवा सिमरन सत्संग करते हुए अपनी भक्ति को और मजबूत करें। सात संगत जी, धन निरंकार जी। सात संगत जी, प्यार से कहना धन निरंकार जी। आज इस रूप में जहाँ Delhi एनसीआर का एक ये सत्संग प्रोग्राम कि कैसे ये जहाँ फिज़िकली जाके टूर्स तो नहीं हो पा रहे, पर दासी ये Delhi एनसीआर में तो मॉर्निंग संगत में भी जाने का जैसे सिलसिला होता था, पर अब इस रूप में ही आप सबके स्क्रीन पे ही दर्शन हो के ये दातार से इस हाल का भी शुक्राना कि ये अवसर तो बख्शा कि किसी रूप में भी चाहे सत्संग करते हुए एक संतमति अपनाएं। तो कैसे ये ब्रह्म ज्ञान की चर्चा आज पूरे दिन जो अभी हमने सत्संग में सुनी कि हर एक वक्ता ने बात इस परमात्मा से ही जोड़ी कि कैसे हम जब इसको याद रखते हैं तो ही जीवन में एक उजाला है, और जब ये भूल जाता है परमात्मा, ये निरंकार, तो कैसे ये हमारे अंदर उजाला होते हुए भी अंधकार है। जैसे आज सभी ने देखा कि ये लूनर इक्लिप्स भी हुआ कि कैसे एक चंद्र ग्रहण जो चांद अपनी रोशनी अंधेरे में अगर है तो चमकता दिखता है, पर वो एक रोशनी रखते हुए भी फिर भी आगे एक जब उसके अंधकार हो जाता है तो बस उसकी एक रिंग सी दिखती है, बहुत स्लाइड, बाकी वो पूरा छुप जाता है या वो बिल्कुल ही गायब हो जाता है। तो कैसे वो ऐसा नहीं है कि उस समय वो चांद गायब हो गया है आसमान से, नहीं, वो चांद है पर आगे उसके एक ऑब्जेक्ट आ गया है, इसलिए हम धरती से उसको नहीं उस तरह देख पा रहे रोशनी में। तो कैसे हमने हमेशा एक उज्जवल चांद की तरह, एक उज्जवल सूरज की तरह चमकते रहना है। तो कैसे हम हमेशा इस परमात्मा से ही यही अरदास कि हमारे जीवन में पल पल में ये भक्ति और दृढ़ होती जाए, एक सेवा सिमरन सत्संग उससे और जुड़ते चले जाएं, अपने जीवन में अपने चरित्र में एक निखार इससे जुड़कर और करें। जैसे ये महीने से हम मिशन के 92 इयर्स की भी बात करते हैं कि कैसे इतने सालों से जो ब्रह्म ज्ञान है तो आगे अब हमने ही इसकी संभाल करते हुए आगे पूरे संसार में ये घर घर में रोशनी प्रदान करनी है अपने कर्मों द्वारा। सबसे पहले अपनी सोच में हमेशा ये परमात्मा को याद रखते हुए, तो कैसे एक अच्छे इंसान बन के जब एक संसार के लिए वरदान होंगे तो उस तरह ये घर घर ज्ञान की ज्योति भी पहुँचे और साथ ही हम एक मिशन के लिए एक वरदान भी बने और हमेशा यही करें कि किस तरह जब हम अपना सुधार करेंगे, दूसरे की तरफ नहीं देखेंगे, तो वो ही एक रियल एक अपनी हम प्रोग्रेस कर रहे हैं, अपने लिए हम एक अपलिफ्टमेंट कर रहे हैं। ये हमारी रूह इस शरीर में अगर है तो इसका असली रूप तो ये परमात्मा ही है। तो कैसे हमेशा हम अपने असली रूप को ये पहचान सकें इस परमात्मा को याद रख के। तो दातार सभी पे कृपा करे कि सेवा सिमरन सत्संग करते हुए अपना जीवन आगे से आगे चलाते जाएं। सात संगत जी, धन निरंकार जी। सात संगत जी, प्यार से कहना धन निरंकार जी। आज लेस्टर बर्मिंघम के टूर की जो ये पड़ाव है, जहाँ एक चाहे वो फिजिकल रूप में नहीं आ सके, पर ये चाहे वर्चुअल रूप में ही आप सब महापुरुषों के अनमोल वचन सुनने को मिले और आप सबके दर्शन भी हुए, और कितने महापुरुष और जहाँ अपनी स्क्रीन से जुड़े इसी सत्संग का आनंद ले रहे। तो कैसे हर किसी ने अपने जीवन से एक कुछ बात बताते हुए कि कैसे इस ब्रह्म ज्ञान ने ये जीवन को बदल दिया है, कैसे एक अपना जो अस्तित्व है ये परमात्मा, इससे एक होकर कैसे एक अपनी अंदर की ओर की बात कि हम अपने इनसाइड का सुधार कर रहे हैं और वही एक मार्ग पे अपनी बेटरमेंट के लिए हमें चलते जाना है।
जैसे एक कोटेशन भी है कि create a life that feels good on the inside, not just the one that looks good on the outside. कि कैसे आजकल जो सोशल मीडिया पे we see pictures that, you know, some people look happy or they look very fancy in a very fancy place. And actually, if you speak to them, you'll feel that most of the people, they're very gloomy on the inside. And it's just that on the outer, they want to look happy because probably their friends or the circle that they are in, they all try to look happy or they are. So they want to match that, that if somebody else is having an, a certain enjoyment in their life, so they shouldn't be left behind. And that FOMO, the fear of missing out. तो कैसे हम एक अपने जीवन में दिखावे की ओर जा रहे हैं कि हमें अपने अंदर का सुधार ही करना है, क्योंकि जब भी हम कोई सुधार करने चलेंगे ये हमें अपने आप से शुरू करना है। और फिर जब हम उस स्थिति में आ जाएंगे कि एक हम सचमुच अपने मन, दिमाग, दिल से एक हो गए हैं, तो ही फिर एक हमारे कर्म में वो बात ढलेगी। क्योंकि एक प्रिटेंड तो हम कुछ देर के लिए ही कर सकते हैं, पर जब तक अंदर से ही ये सुधार नहीं होगा वो हमारे एक स्वभाव में नहीं आ पाएगा। तो फिर एक जो करना है एक कार्य की बात, वो अंदर से बाहर की, इनसाइड टू आउटसाइड ये जो जर्नी है, तो उसके ऊपर ही फोकस किया जाए, ना कि दूसरों की ओर। तो कैसे एक जब कोई व्यक्ति ये ब्रह्म ज्ञान प्राप्त कर लेता है तो अंदर से कैसे एक, एक जो भाव होते हैं वो जब बदलते हैं तो फिर एक संत प्रवृत्ति आ जाती है। ये मन में सिर्फ अपने लिए सोच, एक अपने आप को सेंटर ऑफ अटेंशन हम अपना नहीं बनाते, ये पूरी दुनिया ही हमारा एक अपना ही हो जाता है, वो अपनापन की फीलिंग। जैसे आज हमने विजुअली भी देखा और सुना भी कि कैसे ब्लड डोनेशन कैंप जो भवन में हो रहा है बर्मिंघम के, तो कैसे इसके पीछे भाव क्या है कि हर कोई इंसान इस संसार का अपना ही है, कि जब हमने हर एक में ही अपना एक आईने की तरह उसको देखा कि हम में जो परमात्मा है सामने वाले में भी है, तो कैसे ये पूरा संसार ही अपना हो गया, पूरा संसार ही मैं खुद हो गया। जैसे वो सुना भी होगा सबने कि अहम ब्रह्मास्मि की बात, कि पूरे यूनिवर्स का एक कण में और मैं ही पूरा ये यूनिवर्स, ये कैसे हुआ? जब हम उसके साथ जुड़ गए हैं जो पूरे ब्रह्मांड का पालनहार है, जिसने पूरा ये यूनिवर्स की रचना की है, एक एक कतरे कतरे में है, तो जब हमारे अंदर भी वही परमात्मा है, तो चाहे वैसे वो इतना वास्ट है, फिर भी हमारे एक छोटे से शरीर में भी ये है। कैसे वो एक छोटे छोटे एक इतने माइक्रोस्कोपिक भी जो होते हैं, जानवर कह लें, कीड़े कह लें, तो हर एक में वही परमात्मा है। तो हम जहाँ इस प्लानिट की भी उस तरह एक उसके लिए अपना विजन करें कि कुछ आजकल जो सस्टेनेबिलिटी की भी बात होती है, एक इसको कि प्रकृति बहुत सुंदर है, इस कादर ने कुदरत बहुत सुंदर बनाई है, तो हम इसको और निखार इसमें कैसे कर सकते हैं, कैसे पॉजिटिवली वो कंट्रीब्यूट करते हैं, उसको हम सब ने ध्यान रखना है और इसको और सुंदर बनाते चले जाना है। तो आज उस रूप में जो ये टूर का पहला पड़ाव इंग्लैंड के बर्मिंघम लेस्टर शहर से शुरू हुआ, तो दातार कृपा करे कि सब इसी रूप में सेवा सुमिरन सत्संग का आसरा लेकर इस निरंकार के रंग में हमेशा रंगे रहें, ये अपनी भक्ति को और मजबूत करते चले जाएं। और ऐसे ही आने वाले टाइम में जहाँ एक ये वर्चुअल वर्ल्ड टूर के रूप में जाने का जो लड़ी है, तो मन में तो यही भाव आता है कि जल्दी से ये कोरोना सिचुएशन खत्म हो, ताकि ये वर्चुअली ना हो, ये फिजिकली दासी आप सबके भवनों पे पहुंच सके, आप सबके फिजिकली दर्शन कर पाए। तो दातार हर एक को जहाँ हेल्थ बख्शे, वहाँ एक ये भाव कि अगर कोई तबीयत के रूप में कोई नुकसान हो भी रहा है तो उस सिचुएशन में भी कैसे यही देखना है कि परमात्मा ने अगर तबीयत थोड़ा खराब भी किया है तो उसमें भी हमारी ही बेहतरी है, तो उसमें भी कुछ क्रिब नहीं करना, बस आराम से ये पल भी निकल जाएंगे। तो दातार सभी पे कृपा करे कि मन वचन कर्म ये हमारे अलाइन होते जाएं और हम कैसे इस परमात्मा का जो वो बात है कि God made man in his own image, कि अगर हम सच में ही इतने प्योर हैं तो वो हमारे अंदर भी हमें एहसास रहे और वो दर्शित भी हो औरों को, देखने वालों को। तो दातार हर एक पे कृपा करे। तो दासी और समय नहीं लेगी क्योंकि समय और अब अंतिम ही चरण का है। तो दातार सभी पे कृपा करे जी। सात संगत जी, धन्यवाद जी।